Hi guys, welcome to creating wealth. तो आज हम बात करेंगे Hotel सेक्टर से एक स्टॉक के बारे में और जानेंगे कि कंपनी किन प्रोडक्ट्स में जो है डील करती है, कंपनी के आगे क्या Future प्लान्स हैं और उसको देखते हुए स्टॉक का क्या Target हो सकता है। तो Kamat Hotel, ये कंपनी जो है resorts, restaurant, hotel, clubs, heritage hotels, उस तरीके के बिजनेस के अंदर जो है इन्वॉल्व है। और काफी पुरानी कंपनी अगर बात करें तो 1986 की जो है ये कंपनी है। और इसके ग्रुप की अगर बात करें, पहले तो इनके जो सॉलिड जो होटल्स हैं, जो नामी गिरामी जो होटल्स हैं, वो मैं आपके सामने जो है रखूंगा। तो इनकी जो ब्रांड्स हैं जैसे कि द ऑर्चिड, इसकी ब्रांड जो है मुंबई, पुणे ऐसी जगह पे और भी कुछ मैनी लोकेशंस हैं जहाँ पे जो है काफी फेमस है द ऑर्चिड की अगर बात करें। और साथ के साथ अगर आप देखेंगे तो एक फोर्ट जादवगढ़ जो महाराष्ट्र के अंदर जो मौजूद है, ये देखेंगे तो कामत का ये क्राउन है अगर बात करी जाए तो ये वाला जो Hotel है। एंड एक मराठा रॉयल हेरिटेज, तो ये देखेंगे ये भी बहुत ही अच्छा खासा है। और ये जैसे कि अगर बात करें तो फोर्ट जादवगढ़ जो बात करें तो एक वेडिंग्स, इवेंट्स, कॉन्फ्रेंस के लिए बहुत ही ज्यादा जो है एक आइडियल डेस्टिनेशन है जो मानी जाती है फोर्ट जादवगढ़। और महोदधि पैलेस की अगर बात करें तो ये भी एक Kamat Hotel की एक हेरिटेज कलेक्शन है, ये भी बहुत ही अच्छी है। और ये लोकेटेड अगर बात करें तो उड़ीसा के अंदर जो है लोकेटेड है, पुरी के बीच जो ब्यूटीफुल बीच है जो पुरी में, वहां पे जो है ये लोकेटेड है, city of Lord Jagannath. And Lotus Konark, ये भी जो है एक बेहतर Hotel जो है इनका मौजूद है। इसकी बात करें तो, तो यहाँ पे अगर बात करें तो कुछ इनका जैसे लोटस है एंड महोदधि है, फोर्ट जादवगढ़ है, ऑर्चिड होटल्स जो हैं, एक अच्छी खासी जो है ब्रांड वैल्यू है अगर ब्रांड की अगर बात करी जाए तो। और ये थोड़ा साउथ के एरिया में अगर बात करें उधर के एरिया में ज़्यादा है, इधर आप देखेंगे तो नॉर्थ वाले या ईस्ट वाले एरिया में जो है इनका कम जो है स्कोप है, वहां पे जो है इनकी प्रेजेंस ज़्यादा नहीं है। तो वो मैं आपके सामने रखूंगा कहाँ कहाँ पे जो है इनकी प्रेजेंस है, एक बार वो देखते हैं। तो ब्रांड देखें हम, ब्रांड जो ऑर्चिड है उसके अंदर आप देखेंगे तो ऑर्चिड Hotel मुंबई के अंदर, पुणे के अंदर, एंड uh, साथ के साथ दूसरा जो है इनका द हेरिटेज कलेक्शन जिसमें फोर्ट जादवगढ़ जो है और महोदधि पैलेस, इसकी अगर बात करें। एंड नेक्स्ट uh, जो है लेजर होटल्स, तो लेजर होटल्स में आप देखेंगे तो कोणार्क के अंदर मौजूद है, गोवा में मौजूद है एंड uh, हरनई में जो है मौजूद है। एंड uh, साथ के साथ एंड इनके जो है Vitthal Kamat original family restaurants भी जो है कंपनी के जो है अवेलेबल हैं, ऐसे कोणार्क सन टेम्पल यहाँ पे देख सकते हैं आप जो इमेजेस में। एंड पुरी के अंदर जो है इनके जो है रेस्टोरेंट्स अवेलेबल हैं, भुवनेश्वर में जो है रेस्टोरेंट इनका जो है अवेलेबल है, अंधेरी में, नासिक के अंदर एंड मनोर के अंदर, ये देख सकते हैं आप। तो इस तरीके से जो है कंपनी जो है रेस्टोरेंट की के चेन के अंदर भी जो है मौजूद है। अब Hotel ऑर्चिड की अगर बात करें तो ये ब्रांड्स के अंडर में आप देखेंगे तो एक अच्छी खासी लोकेशंस पे जो है कंपनी के जो है होटल्स जो है मौजूद हैं, जो मैं आपके सामने लोकेशंस रखूं, आप देखेंगे भुवनेश्वर, दपोली, गोवा, करनाल, करनाला, कोणार्क, लोनावला, मुंबई, नासिक, पुणे, पुरी, शिमला। तो उधर के एरिया को आप ज्यादा देख सकते हैं कि कहना अपना एक साउथ का एरिया है, मुंबई पुणे का एरिया है, उधर के एरिया में जो है कंपनी की ज्यादा प्रेजेंस है। इधर आप देखेंगे शिमला इमला साइड ज्यादा प्रेजेंस जो है कंपनी की नहीं बनी हुई है, लेकिन धीरे धीरे करके जो है ये इन्वॉल्व हो रहे हैं। लेकिन इधर के एरिया में भी जो है प्रेजेंस बनाने की जो है ये कोशिश कर रहे हैं। कैसे वो मैं आपके सामने रखूं, क्योंकि इन्होंने नया Hotel जो है खोला है जयपुर के अंदर। आप देख सकते हैं जयपुर में जो है न्यू जो है इन्होंने एक Hotel खोला है, वो है ना विस्ता रिसोर्ट प्राइवेट लिमिटेड। तो ये क्या है कि कंपनी कहीं ना कहीं अपने काम को बढ़ाने में जो है लगी हुई है। ये काफी अच्छा है। अलीबाग, भुवनेश्वर, दपोली, गोवा, इगतपुरी, जयपुर, करनाल, करजट, खंडाला, खोपोली, कोडाईकनाल, कोणार्क, लोनावला, महाबलेश्वर, मुंबई, मैसूर, अच्छी जगह पे जो है इनके होटल्स मौजूद हैं। अवेलेबिलिटी बढ़िया जगह पे है और ऑफर्स भी जो है कहीं ना कहीं कंपनी जो है निकालती रहती है। और जो ऑर्चिड की अगर बात करें या महोदधि पैलेस की अगर बात करें, ये देख सकते हैं आप होटल्स गजब के जो है होटल्स कंपनी के जो है मौजूद हैं। और आगे लेकिन इनमें कितनी परफॉर्मेंस आएगी, किस तरीके से जो है एक जो है स्टॉक या इनकी जो है अर्निंग्स जो है बढ़ती हुई दिखेंगी, उसके बारे में खासकर जो है बात करेंगे। फोर्ट जादवगढ़ की अगर बात करें और ये देख सकते हैं आप ऑर्चिड होटल्स, तो बेहतर मतलब अगर देखा जाए पोर्टफोलियो अच्छा है इनका। होटल्स का जो सिनेरियो अगर देखेंगे एक बेहतर एरिया में जो है इनके होटल्स मौजूद हैं, लेकिन आगे परफॉर्मेंस कैसी सुधरेगी। बेसिकली क्या है कि अभी आप देखेंगे तो धीरे धीरे करके Hotel सेगमेंट के अंदर, Hotel सेगमेंट, Hotel सेक्टर के अंदर एक अच्छी खासी जो है आप देखेंगे चाल देखने को मिल रही है इस सेक्टर के अंदर। वो क्यों? क्योंकि कहीं ना कहीं इंडिया में आप देखेंगे तो अब सारे के सारे जो लॉकडाउन की जितनी भी जो पहले कुछ जो रेस्ट्रिक्शंस थी वो सब हटा दी गई हैं। थर्टी फर्स्ट मार्च से जो है वो सब हट जाएंगी। तो खासकर मुंबई वाला, पुणे वाले उधर के जो एरिया है तो उनको जो है और फायदा मिलेगा। कंपनी पहले ही काफी दो साल से जो है बहुत ही ज्यादा एक डिसरप्शन झेल रही है और बहुत ही ज्यादा प्रॉब्लम में जो है ये रही कोविड की वजह से, जिस तरीके से जो कोविड के जो रेस्ट्रिक्शंस जो लगे इनके ऊपर, लेकिन अब कहीं ना कहीं उनसे जो है अब ये निकलते हुए नजर आ रहे हैं। और अब प्रीवियस वाला क्वार्टर देखेंगे तो कंपनी जो Hotel सेक्टर की जो कंपनियां हैं उन्होंने कहीं ना कहीं एक पॉजिटिव रिटर्न देना स्टार्ट किया है। तो अब जो कंपनियां आगे जो है बेहतर रिटर्न देती हुई दिखेंगी उन स्टॉक्स के अंदर बेहतर आप जो है चाल देखते हुए नजर आएगी उसमें। और उसी की बात करनी है कि वाकई में कौन सा स्टॉक जो है आपको लेना चाहिए Hotel सेक्टर से रिलेटेड, जिसमें आप जो है बढ़िया परफॉर्मेंस दिखा सके वो स्टॉक। कहीं ऐसा ना हो कि आपने ले रखा चूरन चटनी और वो चला ही नहीं फिर आगे। तो उसमें सेक्टोरियल स्टॉक्स हैं, चलेंगे जरूर, कोई पचास परसेंट भागेगा तो कोई पांच परसेंट भागेगा, लेकिन कोई अगर नीचे गिरेगा बाद में तो कहीं ऐसा ना हो पांच परसेंट वाला जो है सबसे ज्यादा गिर जाए। तो उसमें जो है आपको जरूर जो है ध्यान देना चाहिए। प्रेजेंस इनकी सही है, लेकिन थोड़ा पास्ट रिकॉर्ड भी देखेंगे कि पास्ट रिकॉर्ड इनका जो है कैसा रहा है वाकई में और आगे परफॉर्मेंस जो है किस तरीके की से रह सकती है, तो उसको देखना बहुत जरूरी है।
अभी आप देखेंगे तो प्रीवियस जो क्वार्टर जो गया है इनका, थर्ड क्वार्टर जो गया है, उसमें कंपनी कहीं ना कहीं जो है उसने जो है प्रॉफिट पोस्ट किया है लॉस की जगह। आप देख सकते हैं यहाँ पे तो 1.25 सीआर के आसपास का जो है कंपनी ने कहीं ना कहीं प्रॉफिट पोस्ट किया है। पिछले साल भी लॉस में थी और अभी भी देखेंगे तो लॉस में ही बनी हुई है। हालांकि नाइन मंथ का अगर रिजल्ट देखेंगे, लेकिन क्वार्टर ऑन क्वार्टर की परफॉर्मेंस देखेंगे तो कहीं ना कहीं यह पॉजिटिव आती हुई दिख रही है। अब ये कैसी परफॉर्मेंस आएगी आने वाले टाइम में, ये देखना भी बहुत जरूरी है। पॉजिटिविटी बनी रहेगी या फिर दोबारा से जो है ये नेगेटिव होती हुई दिखेगी, ये बात बहुत जरूरी है किसी भी स्टॉक को आप ले रहे हैं तो। हालांकि आप अपना एनालिसिस भी एक बार इसमें जरूर करना आप, और अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगे तो आप लाइक जरूर करिएगा। अगर आपने हमारे चैनल को तो सब्सक्राइब नहीं किया तो हमारे चैनल को आप सब्सक्राइब जरूर कर लें। मार्केट कैप बहुत ही स्मॉल कंपनी, बहुत ही स्मॉल कैप है, वन वन सिक्सटी फाइव करोड़ के आसपास का मार्केट कैप है। ईपीएस अभी देखेंगे तो माइनस के अंदर है और टेन की जो है फेस वैल्यू है। एक बार डिविडेंड ट्रैक रिकॉर्ड भी नजर में डालते हैं कि किस तरीके का डिविडेंड ट्रैक रिकॉर्ड है, क्योंकि आप लॉन्ग टर्म के लिए अगर कोई स्टॉक ले रहे हैं, डिविडेंड ट्रैक रिकॉर्ड अगर बेहतर है तो और ज्यादा अच्छा रहता है वो। डिविडेंड ट्रैक रिकॉर्ड हालांकि इनका कुछ नहीं है, बोनस का भी कोई ट्रैक रिकॉर्ड नहीं है। ये देखें आप प्रॉफिटेबिलिटी, ईयर ऑन ईयर की प्रॉफिटेबिलिटी देखेंगे आप सत्रह अठारह उन्नीस के अंदर बेहतर आई है, ग्रोथ है लेकिन इतनी ज्यादा ग्रोथ नहीं है, लेकिन तब भी देखेंगे तो एक ग्रोथ आ रही है कंटिन्यूअसली। बीस में डाउनफॉल, इक्कीस में तो कोविड की वजह से डिस्टरबेंस तो हुई है। अब प्रॉफिटेबिलिटी पे आप जो है नजर बनाएं तो दो हज़ार सत्रह में प्रॉफिट में थी कंपनी, दो हज़ार अठारह में डिस्टरबेंस आई, पूरा का पूरा आप देखेंगे दो हज़ार सत्रह में जो प्रॉफिट था उसका ना जाने कितना देख सकते हैं आप, करीब करीब पांच गुना जो है कंपनी ने लॉस किया है दो हज़ार अठारह के अंदर। फिर वहां से फिर से प्रॉफिट में आई है उन्नीस के अंदर, फिर बीस में प्रॉफिट पोस्ट किया है, कोविड की वजह से डिस्टर्बेंस हुई है, इक्कीस तो पूरी की पूरी जो है खराब हुई है। मतलब देखेंगे तो प्रॉफिट लॉस प्रॉफिट लॉस सही जो है दिख रहा है, अप डाउन अप डाउन का जो है फेस ज्यादा दिख रहा है। कंटिन्यूअसली अब आगे हो सकता है या नहीं, इस बात पे जो है आपको इस पे जो है बैट लगानी चाहिए कि ये आगे कंटिन्यूअसली प्रॉफिटेबल कंपनी बन सकती है या नहीं, तो वो देखना बहुत जरूरी है। अब एक बार डेप्ट की बात कर लें, डेप्ट भी कंपनी के पास में हालांकि बनी हुई है और डेप्ट का ये किस तरीके से जो है एक रिजोल्यूशन करेंगे ये देखना भी बहुत जरूरी है। क्वार्टर क्वार्टर परफॉर्मेंस में देखेंगे तो कहीं ना कहीं अब रेवेन्यू में अपसाइड देखने को मिल रही है। प्रॉफिटेबिलिटी तो आप देख सकते हैं कि बस यही वाला क्वार्टर जो प्रॉफिट में गया है, पिछले साल और पिछले दो क्वार्टर भी जो है लॉस में रहे हैं। अब ये अपसाइड यहाँ से अगर इसके अंदर बनती है, कंटिन्यू अगर रहती है तो बेहतर है, क्योंकि यहाँ पे एनुअली जो परफॉर्मेंस आप देखेंगे तो प्रॉफिट आया करीब करीब सोलह करोड़ पच्चीस करोड़ का उन्नीस बीस के अंदर, तो वहां से तो स्टॉक देखेंगे तो एक ठीक ठाक भागता हुआ दिख रहा है, वो मैं आपके सामने अभी रखूंगा। अब यहाँ पे होल्डिंग्स की अगर बात करें तो प्रमोटर्स एंड पब्लिक के पास में हालांकि इसमें टोटल होल्डिंग मौजूद है और F I I D I के पास में कोई खास होल्डिंग इसके अंदर मौजूद नहीं है। और।
अब बात करते हैं चार्ट पैटर्न की कि किस तरीके से जो है इसका चार्ट पैटर्न बना हुआ है। हालांकि ये देखिए आप चार्ट पैटर्न में देखेंगे 2009 के बाद से स्टॉक के अंदर कभी भी आप देखेंगे कोई खास एक तरफा तेजी देखने को नहीं मिली है। तो पहला जो इन्होंने जो हाई बनाया था, सब लाइफ टाइम हाई अगर इसका देखा जाए तो वो बना था 2008 के अंदर। 2008 में जो हाई बना है वो अभी तक जो है ब्रेक नहीं हुआ है, जो तीन सौ पन-, तीन सौ पंद्रह के प्राइस पे जो बना था। अपसाइड अच्छी आई, 2003 से जो स्टॉक ने जो है बेहतर परफॉर्मेंस दिखाई, 2008 तक 5 साल बेहतर जो है परफॉर्मेंस देखने को मिली। उसके बाद में तो आप देख सकते हैं कहीं भी कोई भी परफॉर्मेंस बेहतर इसमें देखने को नहीं मिली है। इसके हिसाब से अगर देखेंगे तो कोई खास जो है एक परफॉर्मर नहीं रहा है, स्ट्रॉन्ग परफॉर्मर जो है ये नहीं रहा है Hotel सेक्टर के अंदर। लेकिन चीजें अब बहुत तेजी से जो है बदल रही हैं। इन्होंने भी जो है अपनी क्वालिटी को एनहेंस किया होगा, इन्होंने भी जो है कुछ चीजें जो है निकाली होंगी, पिन पेन पॉइंट्स जो है निकाले होंगे कोविड की प्रॉब्लम्स में। तो अब ये कहीं ना कहीं जो सोना जो है जब तपके जब निकलता है तो एक अच्छी खासी जो है उसमें चमक होती है। तो कहीं ना कहीं पॉसिबिलिटी है कि ये कंपनी भी जो है एक अच्छा रिवाइवल दिखा सके आने वाले टाइम में। तो रिवाइवल कैसे देखना चाहिए? बेसिकली ये वाला आप देख रहे हैं प्रीवियस जो इनका जो हाई बना था, ये हाई बना है 2018 के अंदर जो है करीब 160 का, और इससे पहले का जो हाई बना था वो है करीब 167। दोनों के दोनों जो हाई बने हैं 50% की रेजिस्टेंस के नीचे ही जो है बने हैं। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं ये वाला जो हाई है 50% के रेजिस्टेंस के नीचे ही जो है ये दोनों के दोनों हाई बनते हुए दिखे हैं, मतलब कभी भी इसका ट्रेंड चेंज नहीं हुआ बेसिकली। तो अब क्या आने वाले टाइम में इसका ट्रेंड चेंज होगा? वाकई में हो सकता है ऐसा कुछ जो है, तो ये बहुत जो है बड़ी बात है। यही चीज जो है देखनी है, कहीं ऐसा ना हो कि घूम फिर के ये स्टॉक दोबारा से ऊपर जाए और ट्रेंड चेंज ना कर पाए। बेसिकली इस पे जो है ध्यान देना चाहिए। मेरे हिसाब से इस सेक्टर के अंदर जिन स्टॉक्स के ट्रेंड चेंज हो चुके हैं, लॉन्ग टर्म के लिए जो है उनके ट्रेंड पॉजिटिव हो चुके हैं, उनमें अगर आप पैसा लगाएंगे वो ज्यादा बेहतर है। और जिनके ट्रेंड अभी तक चेंज नहीं हुए हैं वो अभी भी जो है पेन में पड़े हुए हैं, अभी भी जो है वो नेगेटिव ट्रेंड के अंदर हैं, उनमें थोड़ा आपको संभल के पैसा लगाना चाहिए। पैसा आप बिल्कुल लगाएं, लेकिन आप उसमें संभल के पैसा लगाएं, क्योंकि अगर उसमें रिवाइवल नहीं आया तो डाउनफॉल भी जो है अच्छा खासा आ सकता है। और इतना सब कुछ होने के बावजूद भी मार्क कंपनी जो है सही से अपने प्लान्स को एग्जीक्यूट नहीं कर पाई, तो मुझे नहीं लगता कि आने वाले 3-4 साल में फिर वो सही से एग्जीक्यूशन हो पाएगा और स्टॉक जो है निकल पाएगा ऊपर। क्योंकि यहाँ पे आप इनके जो प्रीवियस जो ट्रैक रिकॉर्ड देख रहे हो उसके हिसाब से कहीं भी कुछ भी ठीक नहीं देखने को मिल रहा। हाँ, इतना जरूर है एनहेंस की है काफी चीजें जो है इन्होंने एनहेंस की होंगी, कुछ नए भी जो है इन्होंने होटल्स जो है ओपन किए हैं, वो सब कुछ ठीक है, लेकिन मैनेजमेंट सही से मैनेज कर रहा है या नहीं, वो आपको जो है पता लगेगा प्राइसिंग से कि प्राइसिंग किस तरीके से जो है चलती हुई दिखेगी इसकी। तो प्रीवियस ट्रैक रिकॉर्ड बहुत ही खराब है, अभी भी जो है स्टॉक अपने जो है बियरिश ट्रेंड के अंदर जो है चल रहा है। अब यहाँ पे आप आ जाएं, एक साल का पहले इसका ट्रैक रिकॉर्ड देखते हैं। एक साल के ट्रैक रिकॉर्ड को देख सकते हैं तो आप देखेंगे स्टॉक जो है अपने बुलिश ट्रेंड के अंदर मौजूद है। डाउनफॉल आया है 2022 के स्टार्टिंग में, जनवरी फरवरी मार्च के अंदर, लेकिन इसमें आपको जो है कहीं भी डाउनफॉल जैसी स्थिति देखने को नहीं मिलेगी। स्टॉक जो है 45 रुपीज से अब 70 रुपीज का हो चुका है, तो अच्छा खासा अपसाइड जो है इसने दिखाया है। यहाँ पे कहीं ना कहीं एक डबल टॉप बनता हुआ नजर आया है, लेकिन मुझे लगता है कि इस टॉप को ये जो है क्रॉस कर सकता है, कोई ज्यादा बड़ी बात नहीं है। तो यहाँ पे करना क्या चाहिए, बेसिकली यहाँ पे जो है आपको 50% की रेजिस्टेंस का सपोर्ट मान के यहाँ का जो है आपको स्टॉप लॉस लगाना चाहिए, जो है 50 रुपीज का स्टॉप लॉस, और उसके हिसाब से जो है आपको स्टॉक इसमें जो है आपको सौदा लेना चाहिए। और जब भी ये स्टॉक जो है इसके नीचे जाए तो आपको जो है अलर्ट इसमें जरूर रहना है, क्योंकि प्रीवियस ट्रैक रिकॉर्ड जो इसका बता रहा है, अलर्ट रहना बहुत जरूरी है इस स्टॉक के अंदर। हालांकि अब इनके जो होटल्स की बात कर लें, बेसिकली मोस्टली जो है इनके होटल्स बहुत ही एक मतलब नॉर्मल बंदे के लिए नहीं है, बेसिकली नॉर्मल बंदे वाले होटल्स इनके पास में नहीं है। रेवेन्यू आएगा तो हाई जो जो हाई मतलब बंदे होते हैं उनसे ही जो है आता हुआ दिखेगा, क्योंकि हाई कॉस्ट रहती है इनके अगर होटल्स की अगर बात करी जाए तो। तो नॉर्मल बंदों के लिए थोड़ा सा मतलब एक भारी है। और इंडिया के अंदर अगर आप देखेंगे पॉपुलेशन के हिसाब से, हालांकि वैसे ठीक है, अच्छी खासी जो है इनकी भी परफॉर्मेंस आती हुई दिख सकती है, ऐसी बात नहीं है। और लेकिन आने वाले टाइम में आप देखेंगे पॉपुलेशन को, तो यहाँ पे जो होटल्स हैं जैसे कि ओयो होटल्स की अगर बात करें या तो मतलब उसकी कॉस्ट देखेंगे और इनकी कॉस्ट देखेंगे, बहुत अंतर है उसके अंदर। तो हालांकि पॉपुलेशन उसकी ज़्यादा है जिनकी जो है लो कॉस्ट होटल्स जो हैं, हाई कॉस्ट होटल्स में इतनी पॉपुलेशन जो है नहीं जाती है, लेकिन रेवेन्यू वहां से भी अच्छा खासा जो है अर्न होता है, ऐसी बात नहीं है। कंपनी आगे जो है अपने आप की जो है ब्रांडिंग अच्छे से और कर सकती है, नए होटल्स और भी खोल सकती है, इसमें भी कोई शक नहीं हो सकता है। आने वाले भविष्य को ना मैं देखा हूँ ना आप जो है देखा है, वो कंपनी के ऊपर जो है डिपेंड करेगा। हालांकि इनकी कोई अभी ऐसी प्रेजेंटेशन नहीं है कि आगे जो है इन फ्यूचर कंपनी क्या करने जा रही है, तो वो भी चीजें जो है आपको सोचनी चाहिए। लेकिन इसके अंदर जरूर जो है, क्योंकि सेक्टोरियल कहीं ना कहीं आप देखेंगे अपसाइड देखने को मिल रही है, स्टॉक भी कहीं ना कहीं मोमेंटम के अंदर है, पैसा बन सकता है, लेकिन रिस्क रिवॉर्ड रेशो आपको जो है अपने हिसाब से जो है देखना है। मेरे हिसाब से जो है आप इस वाले स्टॉक से थोड़ा दूर भी रह सकते हैं, अदर स्टॉक्स भी खरीद सकते हैं जो क्वालिटी है ऊपर के टेन फाइव टेन स्टॉक्स में आप देखेंगे, जैसे कि अगर बात करें लेमन ट्री है, इंडियन Hotel है, और ऐसे स्टॉक्स को जो है आप ले सकते हैं, बेहतर जो है परफॉर्मेंस आ रही है। या आपका पैसा अगर इसमें भी लगा हुआ है या आप इसी को लेना चाहते हैं, थोड़ा अलर्ट रहना बहुत जरूरी है। पैसा बनेगा नहीं बनेगा वो आने की बात, आगे की बात जो है देखनी पड़ेगी, लेकिन यहाँ पे चार्ट पैटर्न जो बता रहा है निकल सकता है स्टॉक ऊपर, कोई बड़ी बात नहीं है। यहाँ से जो है अपसाइड इसके अंदर क्लियर कट जो है बनती हुई दिख सकती है, लेकिन कितनी अपसाइड जाएगी ये देखना बहुत जरूरी है। कहीं ऐसा ना हो इस बार भी जो है ये 38.2% तक जाए या 50% तक जाए और फिर से जो है इसके अंदर दोबारा से डाउन साइड स्टार्ट हो जाए। तो ये चीजें देखना बहुत जरूरी है। अपना भी एनालिसिस एक बार जरूर कर लें, उसके बाद ये स्टॉक को बाई सेल या होल्ड करें। Thank you.